जनता पार्टी के किसान मोर्चा के अध्यक्ष वीरेंद्र सिंह मस्त जी हमारे साथ हैं। सर, मंदसौर में किसानों का प्रोटेस्ट उग्र हुआ और गोली चली, छह लोगों की मौत हो गई। क्या ये आखिरी विकल्प बचता है कि गोली चला दी जाए सर, किसानों के ऊपर?
नहीं, किसानों के ऊपर गोली चलना या हत्या होना ये दुखद है। किसी के ऊपर भी गोली चलना दुखद है, हत्या होना नहीं चाहिए। सत्याग्रह के माध्यम से अपने समस्याओं के समाधान के रास्ता तलाशना भी लोकतंत्र का हिस्सा है और सहमति होनी चाहिए और लोकतंत्र की शक्ति है। हमारे प्रधानमंत्री जी भी इस बात को कहते हैं। हिंसा होने से सत्याग्रह के जो मुद्दे होते हैं वो भटक जाते हैं। आज मंदसौर में किसानों की समस्या के समाधान करने के लिए जो संवाद होना चाहिए उसका अभाव रहा। मैं समझता हूं कि मुद्दा हिंसा होने से भटक गया।
आज जब विपक्ष के लोग जाना चाह रहे हैं तो उन्हें क्यों रोका जा रहा है? जाने दीजिए, वहाँ पे सांत्वना देना चाहते हैं वो जाकर के, राहुल गांधी को रोका जा रहा है वहाँ जाने।
नहीं, सिर्फ राहुल गांधी को नहीं रोका जा रहा है, वहाँ बीजेपी के प्रदेश के अध्यक्ष नंद किशोर चौहान भी जाते थे उत्तर वहाँ के और सांसद भी, उनको भी रोका।
जी।
वर्तमान परिस्थितियों में वहाँ तनाव है तो कोई भी राजनेता जाएंगे तो उस तनाव में तरह तरह की बातें उठेंगी, तो प्रशासन उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एहतियात तौर पर रोक रहा है।
तो ये थे वीरेंद्र सिंह मस्त साहब जो कह रहे थे कि जो घटना हुई दुखद है और इसकी जांच होनी चाहिए और जो लोग जिम्मेदार हैं उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। कैमरा पर्सन संदीप लोहिया के साथ अंबुज पांडे, APN News दिल्ली।